देखिए, समस्याएं तो बहुत कुछ हैं और उनका हल आज तक तो कोई निकला नहीं, लेकिन वही है कि सफाई कर सफाई कर्मचारी जो हैं, जैसे पहले ज़माने में रोज़ाना की ड्यूटी उनकी होती थी, अब वो रोज़ाना नहीं आते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Live और मैं हूं आपके साथ रवीना। आज हम खड़े हैं ShahdaraVidhansabha के vivek vihar Ward में। तो यहाँ से जो हमारे पार्षद जी हैं, bjp से हैं संजय जी। तो आइए जानते हैं यहाँ की जनता को क्या लगता है कि क्या इन जो बीते पाँच साल गए हैं कितना काम हुआ है सरकार द्वारा और कितना काम नहीं हुआ है। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
तो सर हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि क्या-क्या समस्याएं हैं आपकी जो आप चाहते हैं कि जिनका हल हो।
देखिए, समस्याएं तो बहुत कुछ हैं और उनका हल आज तक तो कोई निकला नहीं। समस्या जैसे कि है कि सफाई कर्मचारी नहीं आते हैं, उनके बेचारों की तनख्वाहें नहीं मिलती हैं, वो भी नहीं आए तो ठीक ही है उनका। और ये कई साल से हो रहा है।
तो सर क्या फिर इस चीज़ की सरकार को खबर नहीं है या इसकी कंप्लेंट्स नहीं होती हैं, क्या मामला है?
बड़े नहीं नहीं, सब रो आज भी हाई कोर्ट का जजमेंट आया है और हाई कोर्ट वाले भी उसको आसानी से ऐसे निपटाते रहते हैं कि भाई इनकी तनख्वाह दे दो, नहीं दे दो, झगड़ेबाजी चलती है। कई सालों से ऐसा चल रहा है कि कॉरपोरेशन का की स्थिति यहाँ ठीक नहीं है।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि सफाई नहीं हो रही है, उसके पीछे का कारण अगर
नहीं, सफाई हाँ साहब, मेन कारण यही है कि उनको तमगे लगा दिए जाते हैं कि इस हेल्थ केयर करने वाले हैं, सब कुछ है, लेकिन बड़ी समस्या है कि उनको घर का खर्चा नहीं चल रहा है और हॉस्पिटल में कैशलेस ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है किसी को भी, और जिन्होंने अपने पल्ले से पैसे लगा के ट्रीटमेंट कराया हुआ है उनकी डेढ़ डेढ़ दो दो साल से पेमेंट नहीं हो रही है।
तो मतलब ये एक नया रुख है सर, क्योंकि अभी तक जो हम कवर कर रहे थे उसमें था कि एमसीडी ने क्या नहीं किया है, लेकिन एक चीज़ आ जाती है कि क्यों नहीं जो कर्मचारी हैं क्यों नहीं काम कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि प्रशासन में ऊपर से ही जो है उनकी जो सैलरीज है, जो तनख्वाह है वो नहीं मिल रही है।
जी हाँ,
तो क्या मेन कारण क्या लगता है सर आपको इसका?
मेन कारण यही है कि रोज़ाना आप देख रहे हैं हड़तालों में बैठ रहे हैं, काम होता नहीं। हाई कोर्ट के ऑर्डर है, कभी उसके हक में आते हैं, कभी उनके हक में आते हैं, कभी उनके हक में आते हैं। कोई काम ही नहीं कर रहा है, अपनी सीटों से गायब रहते हैं आदमी, वो हड़तालों में चले जाते हैं, ना वो वो काम कर रहा है ना उनको काम करने दिया जा रहा है।
तो सर हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे, जैसे अभी नगर निगम के इलेक्शंस आने वाले हैं दोबारा, तो जो पिछले पाँच साल गए हैं तो क्या आपको लगता है आपके इलाके में कुछ सुधार या बदलाव हुआ है?
देखिए मैडम, सुधार बदलाव की बात यह है कि मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो कोरोना की वजह से घर के बाहर ही रहता हूँ, बाहर निकलना बड़ा मुश्किल हो रहा है, गवर्नमेंट के रेस्ट्रिक्शन भी हैं, तो काम तो vivek vihar में तो ठीक है यहाँ पे, लेकिन वही है कि सफाई सफाई कर्मचारी जो हैं, जैसे पहले ज़माने में रोज़ाना की ड्यूटी उनकी होती थी, अब वो रोज़ाना नहीं आते हैं, दो दो तीन तीन चार चार दिन के बाद आते हैं। और ये इलाका जहाँ मैं बैठा हूँ ये ऐसा भी है कि यहाँ कूड़ा वगैरह आम जनता जो यहाँ रह रही है वो फैलाती नहीं है, लेकिन फिर भी सफाई कर्मचारी जो आते हैं वो दो दिन बाद आते हैं, कभी तीन दिन बाद आते हैं। और वो उन, ये उनका कहना है कि साहब हम तनख्वाह नहीं मिलती, हम हड़ताल पर जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं। और उनका कहना भी बिल्कुल सही वाजिब है कि उनको सैलरी नहीं मिलती है, पेंशनर को पेंशन नहीं मिलती है, और इसी वजह से जो उनके पैनल के हॉस्पिटल हैं वो कैशलेस ट्रीटमेंट नहीं दे पाते हैं।
तो क्या सर आप ये जो प्र-, अ, पाँच साल उनके प्रशासन के गए हैं, क्या इस कार्यकाल से खुश हैं आप?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो फिर क्या मेन मुद्दा क्या है फिर इस चीज़ का, क्यों नहीं जनता खुश है?
साहब मेन मुद्दा यही है कि ये बार बार कहते हैं कि दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन हमें पैसे नहीं देता है। वो कहते हैं जी हमारे ऑडिट हो चुके हैं, हमने एक एक पैसा दे रखा है उनको, हम उनसे हिसाब पूछते हैं तो हिसाब देते नहीं हैं। आज भी इंटरव्यू अखबार में आया था कि ऑफिसर्स वगैरह हैं, सारी फैसिलिटीज़ ले रहे हैं और एम्प्लॉयज़ के लिए कुछ भी नहीं है। मेन मुद्दा यही है कि कोऑर्डिनेशन नहीं है, कोर्टें भी इसके ऊपर कोई सुनवाई नहीं कर रही हैं, चुपचाप बैठी रहती हैं और कोई फैसला कर्मचारियों के हक में नहीं आता है। कोई आदमी बिना पैसे कब तक बिना वेतन के रह सकता है, अपने बच्चों को पढ़ा सकता है, अस्पताल का डॉक्टर का ट्रीटमेंट ले सकता है, कुछ समझ में नहीं आता है।
तो सर, सर जैसे आपने अभी कोऑर्डिनेशन की बात की, तो क्या आप कोऑर्डिनेशन से ये कहना चाह रहे हैं कि क्योंकि ऊपर दिल्ली सरकार है, आप है और नीचे जो एमसीडी में bjp है, तो उनके कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से क्या ये चीज़ें हो रही हैं?
हाँ, ये भी एक कारण हो सकता है, और ये कारण ऐसे ही नहीं है, ये बनाया हुआ कारण है। दबाव के, के राजनीति हो रही है यहाँ पे कि वो aap पार्टी कहती है हम ठीक है, हमने सारे पैसे दे दिए, और कॉरपोरेशन कहती है हमारे पास पैसे आए नहीं हैं, तो गया कहाँ ये सब हिसाब किताब, कुछ समझ नहीं आता है। इसकी एक अच्छी तरह से इंक्वायरी होनी चाहिए जेन्युइनली, इसमें पॉलिटिक्स नहीं लानी चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बनने के लिए। अगर हो सका तो यही सवाल है जनता का कि अगर पैसे ऊपर से आ रहे हैं या ऊपर से नहीं आ रहे, एक जवाब हो जनता के सामने, ट्रांसपेरेंसी हो इस चीज़ की। जी बहुत बहुत शुक्रिया। तो सर हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपको क्या लगता है जो एमसीडी है ना, ये अपना जो पीछे पाँच साल गए हैं, क्या उन्होंने काम किया है आपके क्षेत्र में?
किया है
आपको लगता है कि पिछले पाँच साल में जितना काम होना चाहिए था जनता के लिए वो हुआ है?
उतना तो नहीं, मगर हाँ हुआ है, पहले से बेटर हुआ है। दिल्ली में जो काम चल रहे थे पहले गंदगी पड़ी रहती थी जगह जगह, अब वो चीज़ नहीं मिलती सड़कों पे कि जहाँ जगह जगह गंदगी मिलती है, मगर हाँ पहले से बेटर हुआ, मगर पूरा नहीं हुआ काम।
तो क्या-क्या उम्मीदें थी आपकी जो जिस पर खरी नहीं उतर पाई है सरकार?
जैसे पानी की है, अभी भी पानी की दिक्कत हर घरों में वही है, टाइमिंग आता है, पानी मिलता नहीं है, पीने के लिए गंदा आता है घरों में। पानी की तो हर जगह मिलेगी, जमुना पार में सर कि टाइमिंग आता है दो घंटे, उसके बाद में पानी बंद हो जाता है और उसके बाद आएगा तो वो गंदा आता, पीने लायक नहीं होता।
जी, तो जैसे अभी नगर निगम के इलेक्शंस आने वाले हैं सर दोबारा, तो दोबारा कोई उम्मीदवार आएगा, दोबारा कोई जीतेगा, तो उनसे क्या उम्मीद है आपकी, या क्या क्या जो ऐसी चीज़ें हैं या मांगे हैं आपकी जो आप चाहते हैं कि पूरी की जाए जनता के लिए, जनता के हित के लिए?
नहीं, जैसे सीसीटीवी कैमरे की डिमांड है, हर जगह गली में होनी चाहिए, पूरी नहीं हुई है वो अभी तक। बीच में चाहे दिल्ली गवर्नमेंट करे या एमसीडी करे, वो रह रही है। सफाई अच्छी चल रही है, सीसीटीवी कैमरे हर गली में लगने चाहिए। जो चीज़ होनी चाहिए कि कहीं भी कोई चीज़ हो या दिक्कत पड़े तो वो सीसीटीवी लगे हुए होने चाहिए। वो चालू नहीं है, जो लगे हुए हैं वो बंद हो गए हैं। उसके बाद एमसीडी की नाली वाली और कूड़े का काम बढ़िया कर रहे हैं, मगर पानी की दिक्कत अभी भी है गवर्नमेंट की कि पानी गंदा आ रहा है, कि दो घंटे के लिए देते हैं वो भी सही आता है तो भर लिया, नहीं तो फिर गंदा बाहर से लेना पड़ रहा है सबको।
एक और सर बात है, जैसे कि हमने काफ़ी लोगों से बात की तो एक चीज़ सामने आई है कि जैसे कि ऊपर दिल्ली सरकार है, नीचे लेकिन एमसीडी में जो है bjp सरकार है मोस्टली, तो इन दोनों के कॉन्फ्लिक्ट की वजह से भी आधे से ज़्यादा काम नहीं हो पा रहा है। क्या ये सच है?
ये होता है, ये जिसकी गवर्नमेंट हो, जैसे केजरीवाल की है, तो अगर एमसीडी भी उस पर आ जाए तो वो फिर जवाबदेह गवर्नमेंट होगी, मगर उसमें बीच में वही दिक्कत है कि एमसीडी में bjp आती है और उस राज्य में जो है केजरीवाल है, तो उसकी वजह से काम नहीं हो पाता, वो बीच में अटके रहते हैं। इसी वजह से वो लोगों की अपनी सोच है किसे वोट दें किसे ना दें। बाकी काम पहले से बेटर हुआ, मगर अब भी कमी है एमसीडी में, कई डिपार्टमेंट में कमी है।
तो सर जैसे मान लीजिए आपको कोई समस्या दिखती है और आप उसकी कंप्लेंट करने जाते हैं, तो क्या आपको लगता है सुनवाई होती है इस चीज़ में?
वो नहीं होती है। अभी सीवर बंद हुए थे गली के, हमने करी थी कार्रवाई हुई, आ गए थे सीवर वाले, खोल के गए। मगर ये है कि पहले से बेटर है, मगर पहले तो ये होता था कि कार डाल दिया, शिकायत कर दी, आ रहे हैं जा रहे हैं, बोला कि दो दो तीन दिन बार कहना, मगर अब काम हो रहा है, या इलेक्शन की वजह से कर रहे हैं ज़्यादा, ये भी है।
ये तो सर होता ही है मुद्दा कि इलेक्शन के टाइम पे सारी जो सरकारें सक्रिय हो जाती है और काम करने लग जाती हैं। एक और बात,
नहीं नहीं, गली में प्राइवेट कूड़े वाले आते थे, अब हट गए। सुनो, अब छः महीने से या सात महीने से अब नहीं दिख रहे प्राइवेट कूड़े वाले। बाकी हर गली में गाड़ियाँ निकल रही हैं, पहले नहीं थी ये चीज़, अभी इलेक्शन के ऊपर हुआ ये भी चीज़ पे, अब नहीं, पहले नहीं था कि परमानेंट चली हो पाँच साल। अब हर गली में रिक्शा में आ रही है, रिक्शा वाले कूड़े वाले लेना, तो वो वो भी अब हुआ है, वैसे नहीं होता था पहले कभी।
तो ये तो सर बिल्कुल ही गलत बात है ना कि इलेक्शंस के टाइम पे सिर्फ काम किया जा रहा है।
ये चीज़ अभी हुआ है कि सात महीने से कि हाँ रिक्शा गलियों में भी जा रही है कि कूड़ा लेने घर पे, नहीं तो कब कम आते थे गाड़ियाँ, मतलब कभी भूले भटके रोड से, बड़े रोड से निकल गई, अंदर गलियों में नहीं आती थी।
तो क्या पाँच साल जो बीते हैं, क्या पाँच साल में नियमित सारे काम नहीं हुए हैं?
नहीं हुए, पूरे तो नहीं कर पाए हैं, जो उन्होंने दिए हों वादे के हिसाब से तो पूरे नहीं कर पाए हैं, अभी तक नहीं हुए हैं। एमसीडी में bjp ने भी नहीं करे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बनने के लिए। तो पूरा एरिया हमने देखा है, काफ़ी अच्छे से देखा, कवर किया। इतनी समस्याएं नहीं है लोगों की, लेकिन जो समस्याएं हैं जो कि हर जनता बोलती है, उन्हें लगता है कि पूरी नहीं की गई हैं। सीसीटीवी बोलना है कि गलियों में सीसीटीवी होना ही चाहिए, और तो बाकी सारी सबको लगता है कि काम हो गया है तो अच्छा है जितना, लेकिन नियमित रूप से जो काम होना चाहिए तो वो नहीं हुआ है। इलेक्शंस आ रहे हैं तो इलेक्शंस के टाइम पे ज़्यादा काम हुआ है। ऐसे ही बड़ी जानकारियों के लिए देखते रहिए नेशन लाइव। कैमरामैन यश के साथ मैं रवीना।